हेलो गाइस, तो कैसे हो, क्या चल रहा है? तो आपका मेरे चैनल में स्वागत है। तो आज की वीडियो में हम रिव्यू करेंगे 2021 की Telugu language romantic drama film Sasi का, जिसको हिंदी डब वर्जन में सेम नाम से डब किया गया है। लिखा और डायरेक्ट किया हुआ है Srinivas Naidu Nadikatla ने। लीड रोल में देखने को मिलेंगे आदि, Surbhi और Raashi Singh. कहानी की बात करें तो राज, जिसका रोल प्ले कर रहे हैं आदि साई कुमार, जो एक केयर फ्री लड़का है और वो अपनी लाइफ में ज़रा भी सीरियस नहीं है और उसी वजह से उसकी फैमिली का पूरा बोझ उसके बड़े भाई यानी कि Ajay के ऊपर है, जिसका रोल भी Ajay ही प्ले कर रहे हैं। लेकिन राज को म्यूजिक के प्रति थोड़ा ज़्यादा ही इंटरेस्ट है और इसी समय के दौरान वो एक शशि नाम की लड़की से मिलता है, जिसका रोल प्ले कर रही है Surbhi, और उसे वो प्यार करने लगता है। लेकिन कहानी में एक ट्विस्ट आ जाता है जहाँ पे शशि कुछ प्रॉब्लम में पड़ जाती है और साथ ही में इन सभी चीज़ों में राज भी कनेक्ट हो जाता है। अब राज और शशि किस तरह से इस प्रॉब्लम को फेस करते हैं और इनसे बाहर निकलते हैं, यही फिल्म की मेन कहानी है। राइटर डायरेक्टर यानी कि श्रीनिवास, जिनका स्टोरी आइडिया देखने में काफ़ी बढ़िया नज़र आ रहा था, लेकिन उनका नरेशन उतना ही बकवास नज़र आ रहा था। वह ज़रा भी हमें इम्प्रेस नहीं कर पाते। जिस तरह से उन्होंने फिल्म के फर्स्ट और सेकंड हाफ में जितनी भी चीज़ें दिखाई हुई है वो हमें उतनी एंगेजिंग और एंटरटेनिंग नहीं नज़र आती है। जिस तरह से उन्होंने लीड कैरेक्टर का जो कैरेक्टराइजेशन किया हुआ है वो भी हमें थोड़ा डल नज़र आता है। उसमें जो एंगर मैनेजमेंट का इश्यू दिखाया हुआ है, साथ ही में जो ट्रेजेडी दिखाई हुई है, जिस तरह से उसका एक लुक क्रिएट किया हुआ है, वो सभी चीज़ें आपने कहीं ना कहीं फिल्मों में देखी हुई होगी। ये सभी चीज़ों को इस तरह से हमारे सामने पेश किया हुआ है, जब तक हीरो हार्ट ब्रेक के पीछे जो रीज़न है उसको रिवील करने जाता है, उससे पहले ही हम उस कैरेक्टर और फिल्म के साथ डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं। इसके अलावा डायरेक्टर ने जिस तरह से फ्रेंडशिप और लव वाला जो फॉर्मूला यूज़ करने की कोशिश की हुई है, वो हालांकि पहले घिसा पिटा हुआ फॉर्मूला है, लेकिन वो भी वो बढ़िया तरीके से हमारे सामने पेश नहीं कर पाते। फिल्म के कैमरा वर्क की बात करें तो वो बढ़िया था, मूड को अच्छी तरह से कैप्चर कर रहा था। साथ ही में जो बैकग्राउंड स्कोर था और जो डायलॉग्स थे वो भी डिसेंट नज़र आ रहे थे। अब बात करते हैं परफॉर्मेंस की, तो आदि साई कुमार ने अपना रोल बढ़िया तरीके से निभाया हुआ है। हालांकि उनका कैरेक्टराइजेशन उतना बढ़िया नहीं था, लेकिन उनका जो रोल था जो टुकड़ों टुकड़ों में हमें कनेक्ट कर रहा था और वहाँ पे उनका परफॉर्मेंस डिसेंट था। साथ ही में फिल्म की लीड एक्ट्रेस यानी कि Surbhi, उनका रोल भी उसी तरह से कुछ लिखा हुआ था, लेकिन उन्होंने भी अच्छी तरह से उसे डिलीवर किया हुआ है। साथ ही में उनका लुक फिल्म में बढ़िया नजर आ रहा था। इसके अलावा आपको एक और हीरोइन देखने को मिलेगी जिसका नाम है Raashi Singh. वो भी अपने रोल को अच्छी तरह से डिलीवर करने में कामयाब रही है। खास करके कुछ टेंस वाले सीक्वेंस थे, वहाँ पे वो बढ़िया तरीके से अपना परफॉर्मेंस डिलीवर करती है। इसके अलावा Vennela Kishore और हर्षा दोनों को कॉमेडियंस का रोल मिला हुआ था और उन्होंने अपना रोल अच्छी तरह से डिलीवर किया हुआ है। Rajiv Kanakala जिनको कैरेक्टर रोल मिला हुआ था और वो जब भी स्क्रीन पे आते उनको देखने में ज़रूर मज़ा आता है। फिल्म के डायरेक्टर फिल्म के फर्स्ट हाफ को तो जैसे तैसे निपटा देते, लेकिन जब वो सेकंड हाफ में आते वहाँ पे भी उनकी स्टोरी खींची खींची लगती है, लेकिन साथ ही में इतने सारे सिनेमेटिक लिबर्टी वाले सीन्स देखने को मिल जाते हैं जिसे फोर्सफुल एड किया हो ऐसा लगेगा। और फिल्म के सेकंड हाफ में उनके पास स्कोप था कि वो एक अच्छा ड्रामा क्रिएट कर सके, एक एंटरटेनिंग मैनर में कुछ सीक्वेंस दिखा सके, साथ ही में जो फिल्म के इमोशंस है उसे और बेहतरीन वे में हमारे सामने पेश कर पाए, लेकिन वो सभी चीज़ें उतनी बेहतर नहीं नजर आ रही थी। और इसके अलावा जो कॉन्फ्लिक्ट पॉइंट था, जो मेन पॉइंट था जिसकी वजह से हीरो का कैरेक्टर ऐसा हो चुका है, वो पॉइंट उतना मजबूत नजर नहीं आ रहा था। वहाँ पे जो इमोशंस थे वो बढ़िया तरीके से कनेक्ट नहीं कर रहे थे, वो बढ़िया तरीके से हमें इम्पेक्ट क्रिएट नहीं कर पा रहे थे और इन सभी चीज़ों को काफ़ी डल मैनर में पेश किया हुआ है, जिसकी वजह से फिल्म की पेस काफ़ी स्लो नज़र आ रही थी और एज अ ऑडियंस हम फिल्म से काफ़ी बोर हो जाते हैं। थोड़ी राइटिंग में इफेक्टिव चीज़ देखने को मिल जाती तो इस फिल्म को थोड़ा बहुत संभाला जा सकता था। तो मैं 2021 की Telugu language romantic drama film Sasi यानी कि sashi The Real Fighter को 4.5 आउट ऑफ 10 की रेटिंग देता हूँ। तो कुल मिला के बात करें तो शशि फिल्म की स्टोरी तो डिसेंट थी, लेकिन फिल्म का नरेशन और साथ ही में जो मेन पॉइंट था, जो कॉन्फ्लिक्ट पॉइंट था, वो थोड़ा कमज़ोर नज़र आ रहा था। अगर आप आदि साई कुमार के फ़ैन हो या तो फिर सुरभि के फ़ैन हो तो उनके लिए फिल्म देखना चाहते हो तो देख सकते हो, अदरवाइज फिल्म में कुछ भी ऐसा नहीं देखने को मिलेगा जो कुछ नया शोकेस करके पेश किया हो या तो फिर कुछ बढ़िया तरीके से उसे एग्जीक्यूट किया हो। तो बस गाइस आज के रिव्यू में इतना ही था। आई होप आपको ये रिव्यू पसंद आया होगा। अगर रिव्यू पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। तो इसके अलावा कोई और साउथ इंडियन मूवी का रिव्यू चाहिए तो हमें comment करके ज़रूर बताइएगा। तो और भी ऐसे नए साउथ इंडियन मूवीज़ के हिंदी रिव्यू के लिए, अपकमिंग साउथ इंडियन मूवीज़ की न्यूज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you.